वीडियो लाइक ज़रूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज़ ये वाला free telegram चैनल ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
फ्रेंड्स, मेरा नाम है वैभव और आप लोग देख रहे हैं UPPSC best online coaching YouTube channel को। दोस्तों, जनरल स्टडीज़ यानी कि सामान्य अध्ययन के 5000 क्वेश्चंस की हमारी सीरीज़ है। सो इसमें आप तुरंत जुड़िए और हर एक क्वेश्चन को यहाँ पर देखिए कंप्लीट, जो भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है उसका आंसर करिए और इसी क्रम में बढ़ते चलिए इस सफ़र में मेरे साथ में। सब कुछ यहाँ पर कवर अप हो जाएगा, एनसीईआरटी से लेकर स्टैंडर्ड बुक्स तक सब कुछ। बस आपको यहाँ पर हर वीडियो को कंप्लीट देखना है, पूछे गए क्वेश्चंस के आंसर्स करने हैं और कमेंट सेक्शन को भी ज़रूर देखना है, क्योंकि मीना राज, शिवांगी, सबा नूर, सविता सिंह बहुत सारे हमारे सब्सक्राइबर हैं जो हर एक वीडियो में पूछे गए क्वेश्चंस के आंसर्स करते हैं। इससे आपको बहुत हेल्प होगी। अगर आपको नहीं किसी क्वेश्चंस के बारे में पता है तो आप वहां पर जाकर कमेंट सेक्शन में उसके आंसर को देख सकते हैं। आइए चलिए स्टार्ट करते हैं। आपसे पूछा गया है पटसन फसल के बारे में तथ्यों से संबंधित गलत विकल्प कौन सा है, उसको आप चयन करें। पहला है कि यह जलोढ़ मिट्टी में अच्छे ढंग से विकसित होता है, एकदम सही बात है। दूसरा है इसे उच्च तापमान, कम वर्षा और आर्द्र जलवायु इसकी आवश्यकता होती है। ठीक है, आपको क्या बताना है यहाँ पर जो गलत स्टेटमेंट है वो बताना है। तीसरा स्टेटमेंट है कि यह फसल उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में उगाई जाती है। चौथा स्टेटमेंट है कि भारत और बांग्लादेश पटसन के अग्रणी उत्पादक हैं। ऑप्शन डी सही है, ऑप्शन सी भी सही है, ऑप्शन बी यहाँ पर इनकरेक्ट है और हमारा आंसर यही होगा क्योंकि हमें यहाँ पर इनकरेक्ट को ही चूज करना था। ठीक है, यहाँ पर दिया हुआ है कि उच्च तापमान, कम वर्षा, जबकि ये कम वर्षा नहीं, इसको चाहिए भारी वर्षा। ठीक है, भारी वर्षा इसको चाहिए। ठीक है, बाकी यहाँ पर सारी चीज़ें सही हैं, तो यहाँ पर जो आपका आंसर होगा वो क्या होगा, ऑप्शन बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव ऑन करते हैं। अगले क्वेश्चन की बात करें तो अगले क्वेश्चन में यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि निम्नलिखित में से जो इनकरेक्ट ऑप्शन है उसको आप चूज करें। पहला है कॉफ़ी के लिए गर्म और आर्द्र जलवायु और सुअपवहित दोमट मिट्टी की आवश्यकता होती है। ठीक है, दूसरा स्टेटमेंट है कॉफ़ी की फसल की वृद्धि के लिए पर्वतीय ढाल अधिक उपयुक्त होते हैं। तीसरा है विश्व के शीर्ष तीन कॉफ़ी उत्पादक देश जिसमें ब्राज़ील है, वियतनाम है और कोलंबिया है। चौथा है कि इनमें से कोई नहीं, मतलब कोई भी विकल्प जो है वो गलत नहीं है। तो सही आंसर क्या होगा? सही आंसर होगा ऑप्शन डी, यानी कि ये तीनों ही स्टेटमेंट करेक्ट हैं और इनको एज इट इज़ अपने दिमाग में सेट कर लीजिए। जब आप बात करेंगे कॉफ़ी के टॉप थ्री देशों के बारे में तो आपको ब्राज़ील, वियतनाम और जो कोलंबिया है, इन तीनों का नाम एज इट इज़ अपने दिमाग में सेट करना है कि आप कभी भी मतलब कंफ्यूज नहीं होना है आपको। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव ऑन करते हैं।
अगले क्वेश्चन के बारे में देखें तो यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि निम्नलिखित में से सही विकल्प जो है उसका आप चयन करें। अब पहला यहाँ पर स्टेटमेंट दिया हुआ है कि कपास की वृद्धि के लिए भारी वर्षा, भारी तापमान और 200 पाला रहित दिन आदि की आवश्यकता होती है। आपको जो सही स्टेटमेंट है वो बताना है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर अगर हम बात करें कपास की, तो कपास के लिए क्या चाहिए? बिल्कुल सही बात है कि कपास के लिए हाई टेम्परेचर चाहिए, ये सही है। हल्की वर्षा चाहिए, भारी वर्षा नहीं चाहिए, ये यहाँ पर इनकरेक्ट है। तो पहला तो यहाँ पर हमारा स्टेटमेंट हो गया इनकरेक्ट। दूसरे स्टेटमेंट की बात करें, कपास जो है वो जलोढ़ मिट्टी पर ही सर्वोत्तम उगती है, ठीक है। तो मिट्टी की जब हम बात कर रहे हैं तो सिर्फ यहाँ पर जलोढ़ नहीं, काली मिट्टी भी, ठीक है। क्या होगा? काली और जलोढ़ मिट्टी, ये इसके लिए एकदम परफेक्ट होती है। तो दूसरा स्टेटमेंट भी इनकरेक्ट है। तीसरा स्टेटमेंट है कि कपास के शीर्ष तीन प्रमुख जो देश हैं उत्पादक करने वाले, उसमें कौन है आपका? चाइना, इंडिया और यूएस। ये चीज़ यहाँ पर एकदम सही है। तो ऑप्शन सी जो होगा वो यहाँ पर हमारा आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव ऑन करते हैं। अगले क्वेश्चन में यहाँ पर आपको बताना है कि कौन सा है इसमें जो सही एक विकल्प है, ठीक है। पहला है इसमें चावल विश्व की मुख्य खाद्य फसल है। अब जैसे ही मैंने ये चीज़ बोली है, आपके दिमाग में एकदम सेट हुआ होगा कि हाँ यार ये तो सही बात है, चावल एक मुख्य खाद्य फसल है, ठीक है। दूसरा, चावल उपोष्ण कटिबंधीय प्रदेशों का आहार है। चावल के लिए उच्च तापमान, कम आर्द्रता और वर्षा की आवश्यकता होती है। तो देखिए अगर हम चावल की बात करते हैं तो चावल उपोष्ण नहीं, उष्ण कटिबंधीय है, ठीक है। उष्ण कटिबंधीय यानी कि जो ट्रॉपिकल है और जो सब ट्रॉपिकल है, दोनों ही रीजन की बात करेंगे, सिर्फ उपोष्ण की नहीं, उष्ण और उपोष्ण यानी कि ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल दोनों रीजन की बात कर रहे हैं। वहां पर उन प्रदेशों में ये एक मुख्य आहार है चावल, ठीक है। चावल के लिए हाई टेम्परेचर चाहिए, ह्यूमिडिटी यानी कि आर्द्रता ये भी अधिक चाहिए और वर्षा भी अधिक चाहिए, ठीक है। ये चावल की ज़रूरत है चावल की फसल के लिए। अब यहाँ पर दे रखा है कम आर्द्रता, तो ये स्टेटमेंट हो गया आपका गलत है यहाँ पे, ठीक है। तीसरे स्टेटमेंट की बात करें तो यहाँ पर बोला गया है कि चावल के तीन जो शीर्ष उत्पादक हैं इसमें चाइना है, इंडोनेशिया है और हिंदुस्तान है। तो तीन अगर हम टॉप थ्री प्रोड्यूसिंग कंट्रीज़ की बात करें तो इसमें चाइना, इंडिया और जो आपका इंडोनेशिया है ये इसमें शामिल हैं, ठीक है। इसके बाद ऑप्शन क्या दिया हुआ है कि उपरोक्त सभी। अब यहाँ पर देखिए उपरोक्त तो सभी तो होने से रहा, वो तो पहले ही गलत हो गया। अब यहाँ पर जो ये दिया हुआ ना कि टॉप थ्री कंट्रीज, तो इसमें चाइना उसके बाद इंडोनेशिया नहीं आएगा, यहाँ पर चाइना के बाद आएगा इंडिया, इंडिया के बाद आएगा आपका इंडोनेशिया, ठीक है। तो इस तरीके से ये स्टेटमेंट भी यहाँ पर इनकरेक्ट है। तो हमारा आंसर क्या होगा? Option A.
अगले क्वेश्चन की बात करें, अगले क्वेश्चन में यहाँ आपसे पूछा गया है कि निम्नलिखित में से जो इनकरेक्ट ऑप्शन है उसको आप चूज करिए। पहला यहाँ पर दिया हुआ है कि मक्का के लिए मध्यम तापमान, वर्षा और अधिक धूप इसकी आवश्यकता होती है। ठीक है, तो ये वाली बात तो देखिए यहाँ पर एकदम सही है मक्का के बारे में। दूसरा स्टेटमेंट है कि मक्का के लिए शीर्ष तीन उत्पादक देश जो हैं ये कौन-कौन से हैं, इसमें आपका यूएस, चाइना और ब्राज़ील है, ये भी यहाँ पर स्टेटमेंट सही है। तीसरा है मक्का को सुअपवहित उपजाऊ मृदा की आवश्यकता होती है। ठीक है, तो ये वाली बात भी यहाँ पर सही है। तो तीनों ही स्टेटमेंट यहाँ पर कैसे हैं हमारे, सही हैं। आपको बताना है कि इनकरेक्ट स्टेटमेंट कौन सा होगा, तो इनकरेक्ट होगा आपका ऑप्शन डी, यानी कि इनमें से कोई नहीं। तो पूछा गया है कि निम्नलिखित में से जो इनकरेक्ट स्टेटमेंट है उसको आप चूज करें। पहला है चलवासी पशुचारण सहारा के आर्द्र शुष्क और शुष्क प्रदेशों में प्रचलित है। ठीक है, तो यहाँ पर आपको इनकरेक्ट चूज करना है। पहला स्टेटमेंट यहाँ पर चलवासी के बारे में सही है। दूसरा है चलवासी पशुचारण मध्य एशिया और पूर्वी अफ्रीका में प्रचलित है, ये यहाँ पर स्टेटमेंट आपका इनकरेक्ट है। जब हम बात करते हैं इसकी चलवासी की, तो चलवासी पशुचारण सहारा के शुष्क, अर्धशुष्क और शुष्क प्रदेशों के बीच में मध्य सहारा और भारत के कुछ भागों जिसमें राजस्थान है, जम्मू कश्मीर है, यहाँ पर प्रचलित है। ठीक है, तो यहाँ पर हमारा इनकरेक्ट स्टेटमेंट होगा वो कौन सा होगा, ऑप्शन बी। ठीक है, ऑप्शन बी जो होगा वो इनकरेक्ट स्टेटमेंट है। इसके बाद अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में स्थानांतरीय कृषि प्रचलित नहीं है। In which of the following region the shifting cultivation लिखा होना चाहिए यहाँ पर, इज नॉट प्रिवेलेंट. ठीक है, अब यहाँ पर जो आंसर होगा इसका क्या होगा, अब देखिए सबसे पहले यहाँ पर अमेज़न बेसिन के सघन वन क्षेत्र यानी कि thickly forested areas of Amazon basin. दूसरा है उष्ण कटिबंधीय अफ्रीका, ट्रॉपिकल अफ्रीका, दक्षिण पश्चिम एशिया यानी कि साउथ वेस्ट एशिया और उत्तर पूर्वी भारत यानी कि नॉर्थ वेस्ट इंडिया कहाँ पर प्रचलित नहीं है। तो सही आंसर क्या आएगा आपका, ऑप्शन सी यानी कि साउथ वेस्ट एशिया यहाँ पर प्रचलित नहीं है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। अगले क्वेश्चन में आपसे यहाँ पर पूछा गया है निम्नलिखित में से किस देश में विश्व के सबसे बड़े भूतापीय विद्युत संयंत्र हैं। एक भूतापीय विद्युत संयंत्र पुगा घाटी में स्थित है। निम्नलिखित में से किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में पुगा घाटी स्थित है? तो ये कहाँ पर स्थित है आपकी? लद्दाख में। और सही आंसर यहाँ पर कौन सा होगा? ऑप्शन ए। पहले वाले का क्या आएगा? यूएस, और दूसरे में क्या आएगा आपका? लद्दाख। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव ऑन करते हैं।
अगले क्वेश्चन में यहाँ पर आपको बताना है कि कौन सा गलत विकल्प है, ठीक है। एक तरफ आपको परमाणु ऊर्जा केंद्र दिए हुए हैं और एक तरफ राज्य दिया हुआ है। तो इसमें सबसे पहले हम बात करें कलपक्कम की, तो ये तमिलनाडु में है, सही यहाँ पर इसका जोड़ा है। तारापुर महाराष्ट्र सही जोड़ा है। राणा प्रताप सागर की जब हम बात करते हैं तो ये आपका यहाँ पर नहीं है मध्य प्रदेश में, ठीक है। अब ये मध्य प्रदेश में नहीं है तो कहाँ पर है? ये है आपका कोटा में। अब कोटा मतलब राजस्थान, ठीक है। इसके बाद कैगा की बात करें तो कैगा ये आपका कहाँ पर है? कर्नाटक में। ये चीज़ यहाँ पर सही है। उत्तर प्रदेश में कहाँ पर परमाणु ऊर्जा केंद्र है, ये कमेंट सेक्शन में आप लोग बताइएगा। बहरहाल इसके आंसर की बात करें तो ऑप्शन सी जो होगा वो यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगले क्वेश्चन में यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि निम्नलिखित में से गलत विकल्प का आप चयन करें। भारत में राजस्थान और झारखंड के पास यूरेनियम के विशाल निक्षेप हैं, यानी कि डिपॉजिट्स हैं। दूसरा स्टेटमेंट है कि थोरियम विशाल मात्रा में कर्नाटक के मोनोजाइट बालू में पाया जाता है। तो यहाँ पर आंसर आपका क्या होगा? ऑप्शन बी, यानी कि केवल सेकंड स्टेटमेंट जो है वो यहाँ पर सही है, ठीक है। सो इसी के साथ आज के इस वाले सेशन को यहाँ पर एंड करते हैं। आई होप ये क्वेश्चंस आप लोगों के लिए थोड़े नए होंगे, कुछ क्वेश्चंस के बारे में आपको शायद ना पता हो, और अगर पता था दैट मीन्स कि आपकी तैयारी बेहतर है, बहुत बेहतर है। आप और उसको इम्प्रूव करिए और पढ़ते रहिए, ठीक है। Thank you so much, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.